Munger University द्वारा नामांकन, पंजीयन तथा परीक्षा फॉर्म भरने के संबंध में जो भी स्टूडेंट का पेमेंट फंस गया था उसके संबंध में एक बहुत बढ़िया खुशखबरी आई है। तो आइए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और पूरी डिटेल के साथ जानते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं बबलू और आप देख रहे हैं maa Lila telecom को। तो सबसे पहले दोस्तों आज के ये नोटिफिकेशन है, आप भी देख सकते हैं कि तेरह दो दो हज़ार तेईस का ये नोटिफिकेशन है और एमयू के लेटर नंबर 2023 का है। इसमें साफ तौर पर कहा गया है कि सभी छात्र छात्राओं को एवं प्राचार्य को सूचित सूचित किया जाता है कि दिनांक सोलह सोलह तक नामांकन, पंजीयन, परीक्षा पत्र भरने के संबंध में लंबित भुगतान वापसी हेतु आवेदन लिया जाना है। तो ये आपको आवेदन कहाँ लिया जाएगा, सबसे पहले इसके बारे में जान लेते हैं कि आपको कॉलेज पहुंचनी है, वहां आपको जो भी पेमेंट फंसा है उसका आपको एक रिसीविंग निकाल लेनी है और वो रिसीविंग लेके आपको कॉलेज जानी है। कॉलेज में एक लेटर लिखना है और वो कॉलेज को जमा कर देना है। आगे क्या कहता है उसके बारे में जानते हैं। इस तरह हेतु सभी प्राचार्य से अनुरोध है कि छात्र छात्राओं से लंबित भुगतान वापिस वापसी का आवेदन संपूर्ण साक्ष्य के साथ, यानी कि आपको दावे के साथ देना है कि मेरा पेमेंट फंसा है, दिनांक पंद्रह तक प्राप्त कर आवेदन सोलह तक यहो हस्ता हस्ताक्षरित कार्यालय में जमा करें ताकि समस्या का निरा निराकरण किया जाए। यानी कि दोस्तों आपको जो ये पेमेंट करने एप्लीकेशन लिखना तथा जो आपका पेमेंट फंसा है उसका रिसीविंग लेके आपको पंद्रह तक पहुंच जानी है और कॉलेज इसे सोलह तक कार्यालय में कार्यालय में जमा कर देगी। उसके बाद दोस्तों यहाँ थोड़ा सा नीचे में मेंशन किया गया है कि दिनांक पंद्रह दो दो हज़ार तेईस की तिथि के बाद लंबित भुगतान का वापसी का कोई दावा मंजूरी नहीं होगा। अगर इसके बाद अगर पंद्रह के बाद आप एप्लीकेशन कॉलेज में देते हैं या कोई भी प्रूफ के साथ कॉलेज में देते हैं कि मेरा पेमेंट जो है सो फंस गया था और मैंने फिर से अपना पेमेंट कर दिया, जैसे कि नामांकन नामांकन में पैसा फंस गया है या फिर पंजीयन में पैसा फंस गया है या परीक्षा फॉर्म भरने के संबंध में आपका पैसा फंस गया है, तो पंद्रह के बाद ना तो आपका कॉलेज जिम्मेदारी होगी ना ही यूनिवर्सिटी जिम्मेदारी होगी और आपका पैसा भी रिफंड नहीं किया जाएगा। तो आज के इस वीडियो आपको कैसा लगा होगा, अगर वीडियो अच्छे लगते हैं और आपका कामयाबी के लिए है तो लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और जी हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करवाना ना भूलें। मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए अपना रखें ख्याल, हमें दें इजाज़त। Take care, bye bye.